हेलो एवरीवन, यदि आप NIMCET 22 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, डीयू के लिए, जेएनयू के लिए, बीएचयू के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपका ड्रीम है कि अच्छे एनआईटी से या अच्छे कॉलेज से एमसीए करना, तो आप ऑब्वियसली बहुत मेहनत कर रहे होंगे, कड़ी मेहनत कर रहे होंगे। NIMCET के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपका ड्रीम होगा कि इस बार 600 700 के ऊपर स्कोर करें, क्योंकि आप सब जानते हैं कि कंपटीशन बढ़ गया है और इस बढ़े हुए कंपटीशन में हमको वो रैंक लाने के लिए, अच्छे कॉलेज के लिए एक अच्छा स्कोर करना होगा। मैं आप सभी को एक बात बोलना चाहूंगा, यदि आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, कड़ी मेहनत कर रहे हैं, तो आप लोग एक चीज जरूर जानिए कि आप कहां स्टैंड कर रहे हैं, क्योंकि अगर समय रहते हुए आपने ये जान लिया कि आप कहां स्टैंड कर रहे हैं तो आप इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। और इसके दो तरीके हो सकते हैं। यदि आपका सिलेबस कंप्लीट हो चुका है और आपने सारे टॉपिक्स, इंटायर सिलेबस को कंप्लीट कर लिया है, तो आप टेस्ट सीरीज के थ्रू ये जानिए कि आपकी अभी करंट पोजीशन क्या है और कहां पर किस किस एरिया में क्या वर्क किया जाए जिससे कि आप अपने स्कोर्स को बढ़ा सकें एग्जाम के पहले। और यदि अभी भी आपके कुछ टॉपिक्स बचे हुए हैं, कई सारे टॉपिक्स ऐसे हैं जो आपके अभी तक पेंडिंग हैं, इनकम्प्लीट हैं, तो अभी भी आपके पास मौका है कि फास्ट ट्रैक कोर्स के थ्रू जुड़ के आप उन टॉपिक्स को कवर करें, क्योंकि अगर आपने अभी समय रहते हुए एक्शन ले लिया तो मैं श्योर हूं कि आप एक अच्छी रैंक या अच्छा एक एमसीए का कॉलेज अचीव कर सकते हैं। Thank you and all the best.